दो और प्रिपोजिशन्स अपवर्ड्स और डाउनवर्ड्स को कवर करेंगे हैं इस वीडियो में अपवर्ड या अपवर्ड्स इन दोनों का अर्थ है उबर की और डाउनवर्ड या डाउनवर्ड्स इन दोनों का या अर्थ है नीचे की और तो इनमें अंतर क्या है? जब हम upward और downward भूलते हैं तो यह American English के word है और जब इनी के आगे हैस का प्रियोग कर दिया जाता है upwards और downwards तो यह British English के words बन जाते हैं बस इनमें यह अंतर हैं बाकि इनकी meaning में कोई अंतर नहीं है upwards के example देख लेते हैं She is looking upwards वह उपर की ओर देख रही है अगला example है एक plant grows upwards एक plant उपर की ओर ग्रो करता है एक plant grows upwards एक पोधा उपर की ओर व्रधी करता है दूसरी preposition downwards को देख लेते हैं downwards यानि नीचे की ओर example है He is coming downwards वह नीचे की ओर आ रहा है नीचे की ओर आ रहा है यानके इंस सीडियों से या किसी डालदा रास्ते से तो He is coming downwards वह नीचे की ओर आ रहा है downwards का आगला example देख लेते हैं Rohan is lying face downwards on the bed Rohan बिस्तर पर मुह नीचे की ओर करके लेटा हुआ है तो I hope prepositions upwards और downwards को आप अच्छे से समझ गया होंगे यह वीडियो पसंद आई हो तो इसको like कीजिए इस चैनल को subscribe कीजिए और इस चैनल की सारी वीडियो को share कीजिए अपने friends और relatives के साथ कि अच्छे